गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। और आज हम इस वीडियो में मौखरी राजवंश का राजनीतिक इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, यदि आपने YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिलें और आप एग्जाम की दृष्टि से इतिहास विषय की अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं मौखरी राजवंश का राजनीतिक इतिहास। चक्रवर्ती गुप्तों के काल में उत्तर प्रदेश और बिहार में दो मौखरी कुल उनके सामंतों के रूप में निवास कर रहे थे। बिहार की मौखरी शाखा के तीन अभिलेख बराबर एवं नागार्जुनी पहाड़ियों की गुफाओं से प्राप्त हुए हैं। इनमें इस शाखा के तीन राजाओं के नाम मिलते हैं, यज्ञवर्मा, शार्दुल वर्मा और अनंत वर्मा। मौखरियों की एक अन्य शाखा राजस्थान में निवास करती थी, जिसका उल्लेख बड़वा यूप अभिलेख में मिलता है। इनका काल तीसरी शताब्दी ईस्वी तक माना जाता है। वे संभवतः शकों अथवा नागों के सामंत थे। मौखरियों की गंगा यमुना के दोआब में शासन करने वाली शाखा ही सबसे अधिक प्रसिद्ध है। इनकी राजधानी कन्नौज थी। हरिवर्मा। कन्नौज के मौखरियों का इतिहास महाराज हरिवर्मा के समय से प्रारंभ होता है। उसने 510 ईस्वी से अपना शासन प्रारंभ किया था। महाराज की उपाधि से यह पता चलता है कि चक्रवर्ती गुप्त वंश की अधीनता स्वीकार करता था। हरहा लेख में उसकी शक्ति की प्रशंसा की गई है। उसके बारे में यह कहा गया है कि उसका यश चारों समुद्रों तक व्याप्त था। इसके अलावा वह अपने शत्रुओं के लिए ज्वालामुखी के समान था। वह वर्णाश्रम व्यवस्था का संस्थापक तथा प्रजा के कष्टों को दूर करने वाला था। आदित्य वर्मा। आदित्य वर्मा हरिवर्मा का पुत्र और उत्तराधिकारी था। असीरगढ़ के लेख में उसकी माता का नाम भट्टारिका देवी जय स्वामिनी मिलता है। उसका विवाह उत्तर गुप्त वंशी राजकुमारी हर्षा गुप्ता के साथ हुआ। ईश्वर वर्मा। आदित्य वर्मा का पुत्र ईश्वर वर्मा शासक हुआ। जौनपुर लेख में उसकी शक्ति की प्रशंसा करते हुए उसे राजाओं में सिंह के समान अर्थात छित्ती भुजा सिंह कहा गया है, जिसने धारा, मालवा, आंध्र एवं रैवतक के शासकों को पराजित किया था। उसका विवाह गुप्त कन्या उपगुप्ता के साथ हुआ था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि तीसरी पीढ़ी तक मौखरियों तथा उत्तर गुप्तों के संबंध मैत्रीपूर्ण रहे। प्रारंभिक तीनों शासकों ने महाराज की उपाधि ग्रहण की, जो स्पष्टतः उनकी सामंत स्थिति का द्योतक है। अगला शासक आता है ईशान वर्मा। मौखरियों को सामंत स्थिति से स्वतंत्र स्थिति में लाने का श्रेय मौखरी शासक ईशान वर्मा को जाता है, जिसने 550 से 574 ईस्वी तक शासन किया था। यह ईश्वर वर्मा का पुत्र था। ईशान वर्मा ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। इस उपाधि से ईशान वर्मा की स्वतंत्र स्थिति का पता चलता है।
हरहा अभिलेख ईशान वर्मा की विजयों का विवरण इस प्रकार देता है। उसने आंध्राधिपति को, जिसकी सेना में सहस्त्रों मत वाले हाथी थे, जीतकर सुलिकों को, जिनकी सेना में छलांग मारने वाले असंख्य घोड़े थे, युद्ध भूमि में परास्त कर तथा घोड़ों का स्थल भूमि के साथ संबंध छुड़ाकर भविष्य में समुद्र का आश्रय लेने के लिए बाध्य करते हुए अपने सिंहासन को जीता था। इन पराजित शक्तियों में आंध्रों की पहचान पूर्वी दक्खन के विष्णु कुंडिन वंश से की गई है। राय चौधरी के अनुसार आंध्र आंध्र नरेश विष्णु कुंडिन वंशी माधव वर्मन प्रथम हैं। अबसड़ लेख के अनुसार उसने हुणों को पराजित किया था। इन विजयों के परिणाम स्वरूप ईशान वर्मा की शक्ति और प्रतिष्ठा काफी बढ़ गई। जिस समय वह अपनी शक्ति का विस्तार कर रहा था, उसी समय उत्तर गुप्तों ने भी गुप्तों की अधीनता में अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। दोनों ही समान रूप से महत्वाकांक्षी थे। अतः दोनों राजवंशों का तीन पीढ़ियों से चला आ रहा मैत्री संबंध शत्रुता में परिणत हो गया। अबसड़ अभिलेख के अनुसार कुमारगुप्त और ईशान वर्मा के बीच भीषण युद्ध हुआ, जिसमें कुमारगुप्त ने ईशान वर्मा को परास्त कर मगध को मौखरियों से छीन लिया। मगध के हाथ से निकल जाने के बाद मौखरियों का राज्य कन्नौज के आसपास के क्षेत्र तक ही सीमित होकर रह गया। ईशान वर्मा का धर्म। ईशान वर्मा वैदिक धर्म का पोषक था तथा उसने समाज में वर्णाश्रम धर्म की प्रतिष्ठा की थी। अगला शासक आता है सर्ववर्मा। ईशान वर्मा के बाद सर्ववर्मा मौखरी वंश का राजा बना। यह सर्ववर्मा ईशान वर्मा का पुत्र था। हरहा लेख में सूर्य वर्मा नामक उसके एक अन्य पुत्र का भी उल्लेख मिलता है। यह सर्ववर्मा का छोटा भाई था तथा इसकी मृत्यु ईशान वर्मा के जीवन काल में ही हो गई थी। असीरगढ़ से प्राप्त एक मुहर में सर्ववर्मा को महाराजाधिराज कहा गया है। वह एक शक्तिशाली राजा था। अपने पिता की पराजय का बदला लेने के लिए उसने कुमार गुप्त के उत्तराधिकारी दामोदर गुप्त को मूर्छित कर दिया। मगध पुनः मौखरियों के अधिकार में आ गया था। देवबर्णा के लेख के अनुसार सर्ववर्मा ने वारुणीक नामक ग्राम दान में दिया था, जो उस समय मगध क्षेत्र में था। इस प्रकार सर्ववर्मा के समय में मौखरी पुनः शक्तिशाली हो गए थे। मगध को मौखरी आधिपत्य के अंतर्गत लाने वाला प्रथम शासक सर्ववर्मा था। ठीक है, तो मगध को मौखरी आधिपत्य आधिपत्य के अंतर्गत लाने वाला प्रथम शासक कौन था? सर्ववर्मा था। असीरगढ़ का लेख विंध्य लेख पर उसके आधिपत्य की सूचना मिलती है।
पश्चिम में उसके साम्राज्य का विस्तार थानेश्वर राज्य की पूर्वी सीमा तक था। इस प्रकार सर्ववर्मा अपने वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली राजा था, जिसने एक विस्तृत प्रदेश पर शासन किया। उसने पाँच सौ छियासी ईस्वी तक शासन किया था। अगला शासक आता है अवंती वर्मा। सर्ववर्मा के बाद उसका पुत्र अवंती वर्मा शासक बना। हर्षचरित में अवंती वर्मा की प्रशंसा करते हुए कहा गया है कि वह अपने काल में मौखरी वंश समस्त राजाओं का सिरमौर एवं भगवान शिव के चरण चिन्हों की भांति समस्त संसार में पूजित था। सुधाकर चट्टोपाध्याय के विचार से इस समय भी उत्तर गुप्त मौखरियों की दीनता स्वीकार करते थे और महासेन गुप्त अवंती वर्मा का सामंत था। इस प्रकार अवंती वर्मा एक शक्तिशाली राजा था। इसके राज्य में कन्नौज के अतिरिक्त पूर्वी उत्तर प्रदेश तथा बिहार का एक बड़ा भाग सम्मिलित था। नालंदा मुद्रालेख में उसे महाराजा धीराज कहा गया है। मुद्रा राक्षस से पता चलता है कि उसने मल्लेच्छों अर्थात हूणों को जीता था। उसी के समय में थानेश्वर के पुष्यभूति वंश के साथ मौखरी वंश का वैवाहिक संबंध स्थापित हुआ, जो तत्कालीन इतिहास की महत्वपूर्ण घटना थी। अगला शासक आता है ग्रहवर्मा। अवंती वर्मा का पुत्र ग्रहवर्मा था, जो उसका उत्तराधिकारी अर्थात मौखरी वंश का अगला शासक बना। ग्रहवर्मा राज सिंहासन पर 600 ईस्वी में बैठा तथा 605 ईस्वी तक शासन किया। ग्रहवर्मा का मगध साम्राज्य से अधिकार समाप्त हो गया था। वह केवल कन्नौज का ही शासक था। ग्रहवर्मा के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए केवल हर्षचरित नामक ग्रंथ ही है। ग्रहवर्मा का विवाह थानेश्वर के राजा प्रभाकर वर्धन की पुत्री राज्यश्री से हुआ था। विवाह के प्रस्ताव के समय ग्रहवर्मा का पिता अवंती वर्मा की मृत्यु हो गई थी। यह विवाह ग्रहवर्मा ने स्वयं ही करा था। ग्रहवर्मा पूर्व दिशा में घोड़ों से भयभीत था, अतः स्वयं को सुरक्षित करने के लिए ग्रहवर्मा ने वर्धन वंश के साथ संबंध स्थापित कर लिया था। अब हम यहाँ यह देखते हैं कि प्रभाकर वर्धन भी देवगुप्त की बढ़ती हुई शक्ति से चिंतित था, जिसके कारण उसने अपनी बेटी का विवाह ग्रहवर्मा के साथ करना उचित समझा और ग्रहवर्मा के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। अब हुआ यह कि इस वैवाहिक संबंध से दोनों वंशों <coughs> सॉरी मौखरी तथा वर्धन वंश में घनिष्ठता स्थापित हो गई। वहीं दूसरी तरफ़ इन दोनों वंशों के विरुद्ध मालवा के उत्तरगुप्त वंशी नरेश देवगुप्त तथा बंगाल के गौड़ वंशीय नरेश शशांक के बीच दू, दूसरी संधि स्थापित हुई। जिस समय थानेश्वर में प्रभाकर वर्धन की मृत्यु हुई, उसी समय देवगुप्त ने कन्नौज पर आक्रमण कर ग्रहवर्मा को मार डाला तथा राज्यश्री को बंदी बनाकर कन्नौज के बंदीगृह में डाल दिया। देवगुप्त का हर्षचरित में कहीं भी उल्लेख नहीं हुआ है। देवगुप्त के लिए केवल मालवा का दुष्ट शासक नाम उपयोग में लिया गया है। देवगुप्त के नाम का स्पष्ट उल्लेख बंसखेड़ा के लेख में किया गया है। ग्रहवर्मा के मृत्यु के समय मौखरी राज्य पश्चिम में थानेश्वर से पूर्व मगध तक तथा उत्तर में हिमालय से दक्षिण में प्रयाग की सीमा तक विस्तृत था। ग्रह वर्मा के बाद का मौखरी इतिहास थानेश्वर के वर्धन इतिहास से जुड़ा हुआ था। इस समय राज्यश्री केवल बारह वर्ष की थी। राज्यश्री के कोई संतान भी नहीं थी। इस कारण कन्नौज के राज्य सिंहासन पर हर्ष तथा राज्यश्री दोनों एक साथ बैठा करते थे। ग्रह वर्मा की मृत्यु के बाद हर्ष ने अपनी राजधानी कन्नौज स्थानांतरित कर ली थी। इस राजधानी परिवर्तन का कारण यह हो सकता है कि हर्ष अपनी बहन राज्यश्री को प्रशासनिक कार्यों में सहायता देना चाहता था और इसी कारण अपने भाई हर्ष के सहयोग से राज्यश्री आजीवन कन्नौज पर शासन करती रही। अगला शासक आता है सुचंद्र वर्मा। अवंती वर्मा का दूसरा पुत्र सुचंद्र वर्मा था। सुचंद्र वर्मा ग्रह वर्मा से छोटा था। हर्ष की मृत्यु के समय छह सौ सैंतालीस ईस्वी में के बाद सुचंद्र वर्मा मौखरी राज्य का शासक बना। सुचंद्र वर्मा आदित्य सेन का समकालीन शासक था। आदित्य सेन गुप्तोत्तर काल का शासक था। इन दोनों के बीच मैत्री संबंध थे। आर्य मंजूश्री मूलकल्प में ग्रह वर्मा के बाद सुव्र नामक शासक का नाम मिलता है। यह सुव्र सुचंद्र वर्मा ही था। यह कन्नौज के मौखरी वंश का अंतिम शासक था। इसने छह सौ चौसठ ईस्वी तक राज्य किया था। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने कन्नौज के जो मौखरी वंश है उनका राजनीतिक इतिहास पढ़ा और इसी प्रकार से आपको और भी वीडियो हमारे YouTube channel India old age पे मिलेंगे, तो बने रहें YouTube channel India old age पे।